तो भाई लोग, men's T20 world cup 2024 group D अगला मुकाबला होने वाला है Netherlands vs Nepal, मैच नंबर 7 जो खेला जाएगा डैलस के Grand Prairie Stadium में। अब दोनों ही टीम्स Nepal में खेली गई ट्राई सीरीज का हिस्सा रही थी, जहां Netherlands ने Nepal को हराकर फाइनल मुकाबला जीता था। और इस अपकमिंग कॉन्टेस्ट में जिन खिलाड़ियों के स्टैट्स मैं आपके साथ साझा करूंगा वो पिछले 5-6 मुकाबलों को मद्देनजर रखते हुए सामने रखे गए हैं। सबसे पहले अपने वीडियो की शुरुआत हम करते हैं वेन्यू के साथ। भाई Grand Prairie Stadium में यानी कि डैलस के इस वेन्यू में 11 मुकाबले टोटल खेले गए हैं। 8 मैचेस पहले बल्लेबाजी करते हुए और 3 मुकाबले सेकंड बैटिंग करने वाली टीम के नाम रहे हैं। एवरेज स्कोर 166 का है। हाईएस्ट स्कोर है सैन फ्रांसिस्को यूनिकॉर्न्स का 215 रन और लोएस्ट स्कोर है लॉस एंजलिस नाइट राइडर्स का 50 रन। स्कोरिंग पैटर्न की पे नजर डालें तो 3 बार 150 से नीचे स्कोर गया है, 4 बार स्कोर 150 से 169 के बीच, 2 बार स्कोर 170 से 189 और 2 बार स्कोर 190 प्लस जा चुका है। अब बढ़ते हैं भाई हेड टू हेड कंपैरिजन की ओर। Netherlands और Nepal के बीच टोटल 12 मुकाबले हुए हैं, एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं निकला है। 6 मुकाबले Netherlands और 5 मुकाबले Nepal ने जीते हैं, जिसमें 2024 में खेली गई ट्राई सीरीज के मुकाबले भी शामिल हैं। भाई लोग अब बढ़ते हैं दोनों टीम्स की ओर। क्या हो सकती है प्रोबेबल Playing 11 और कौन से हैं ऐसे खास खिलाड़ी फ्रॉम बोथ द टीम्स जो कि आपकी fantasy team का हिस्सा बन सकते हैं, जिससे कि आप बेहतर प्रेडिक्शन की ओर बढ़ सकें। और साथ ही साथ उम्मीद करता हूं ये स्टैट्स आपकी प्रेडिक्शन में भी मददगार साबित हों। Netherlands की जब हम बात करते हैं तो Michael Levitt, Max O'Dowd, Vikramjit Singh, Sybrand, Scott Edwards, Teja Nidamanuru, Aryan Dutt, Bas de Leede, Logan van Beek, Tim Pringle, Vivian Kingma है वो 11 खिलाड़ी जो कि खेलते नजर आ सकते हैं इस अपकमिंग कॉन्टेस्ट में। यहां पर पोटेंशियल चेंज की अगर हम बात करें तो पॉल वैन मैकरिन और वेस्ले बैरसी टीम में शामिल हो सकते हैं। यह है प्रोबेबल Playing 11 Netherlands की। जहां Key Players की अगर आप बात करेंगे तो माइकल लेविट हाल फिलहाल अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। 156 के स्ट्राइक रेट से 9 मैचेस में 349 रन बना चुके हैं in T20 international format. Max O'Dowd ने 66 मैचेस में 1774 रन बनाए हैं 121 के स्ट्राइक रेट से। वहीं साइब्रेंड को भी आप कंसिडर कर सकते हैं, जिन्होंने 8 मैचेस में 152 के स्ट्राइक रेट से 182 रन बनाए हैं और 5 विकेट भी अपने खाते में जोड़े हैं। वहीं बॉलर्स के तौर पे अगर आप देखें तो लोगान वैन बीक कारगर साबित हो सकते हैं, जिन्होंने 26 मैचेस में 29 विकेट निकाले हैं। और विवियन किंगमा ने हाल फिलहाल 18 मैचेस जो खेले हैं उसमें 8.13 की इकोनॉमी से 20 विकेट अपने खाते में जोड़े हैं। तो ये हैं कुछ ऐसे कारगर खिलाड़ी फ्रॉम Netherlands जो बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। पॉल वैन मैकरेन अगर टीम में शामिल होते हैं तो उनको भी आपकी प्लेयर्स में शामिल कर सकते हैं। वहीं ऑन द अदर हैंड अगर बात करी जाए Nepal की तो कुशल भूर्तल, आसिफ शेख, रोहित पौडेल, कुशल मल्ला, दीपेंद्र सिंह एरी, गुलशन झा, करण केसी, सोमपाल कामी, संदीप जोरा, प्रतिस जीसी और अविनाश बोहरा खेलते नजर आ सकते हैं। अब जिसमें कि ललित राजवंशी पोटेंशियल चेंज हो सकते हैं। कुछ ऐसे अगर चेंजेस होंगे तो उसमें ललित राजवंशी प्रोबेबल Playing 11 में आ सकते हैं। यहां पे अगर आप Key Players की बात करें तो फ्रॉम द टॉप कुशल भूर्तल भाई डिसेंट बल्लेबाज हैं, तिरालीस मैचेस का अनुभव है जिसमें 1081 रन हैं at a strike rate of 130। कुशल मल्ला की अगर हम बात करें तो भाई ये एक ऐसे कारगर ऑलराउंडर हो सकते हैं जो कि Netherlands के खिलाफ बेहतर प्रदर्शन करें। 39 मैचेस में 771 रन हैं, स्ट्राइक रेट रहा है 167 का और 18 विकेट इन्होंने चटकाए हैं। अब यहां पर पिछले एक आध मुकाबलों को कंसिडर करते हुए करण केसी का प्रदर्शन बेहद उम्दा रहा है। भाई टोटल अगर आप इनके टी ट्वेंटी फॉर्मेट के स्टैट्स पे नजर डालें तो पैंसठ मैचेस में 377 रन हैं, 145 का स्ट्राइक रेट और 89 विकेट्स इन्होंने अपने खाते में जोड़े हैं। वहीं एक और उम्दा ऑलराउंडर हैं दीपिंदर सिंह एरी, मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज, जिन्होंने इकसठ मैचेस में 1540 रन बनाए हैं। स्ट्राइक रेट रहा है इस दौरान 149 का और 37 विकेट्स भी इनके खाते में आए हैं। अब ये तो हुई बात ऑलराउंडर की। मेन स्ट्रीम बॉलर में आप चूज कर सकते हैं सोमपाल कामी को, जिन्होंने पैंसठ मैचेस में 58 विकेट चटकाए हैं 6.2 की इकोनॉमी के साथ। यह है पूरा लेखा जोखा Nepal का। ओवरऑल अगर आप दोनों टीम्स को आमने सामने रखेंगे तो कहीं ना कहीं Netherlands का पलड़ा जो है वो भारी नजर आता है और जीतने के भी प्रबल दावेदार हैं। लेकिन आपके लिहाज से आपकी ओपिनियन क्या कहती है, कौन सी टीम ये मुकाबला जीत सकती है? क्या है वो Netherlands या फिर Nepal? कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, जवाब जरूर दीजिएगा।